दोस्तो अब आप भी जा सकते हैं अपने परिवार के साथ दुनिया के सबसे अमीर देश में जी हाँ दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लक्जंबर की जिस country में ना सिर्फ आपको अच्छी salary मिलती हैं दोस्तो बलकि आपको बहुत सारे benefits मिलते हैं आपको अच्छी jobs मिलती हैं नहीं आपको किसी English test की जरूरत पड़ती हैं दोस्तो अगर आप या भी सरह करके वीजा के लिया अपलाइए है जौबस के लिए आप सब्सक्राइब अभलाइए ईचनल को सब्सक्राइब करनाinsky फिल theo पने सब्सक्राइब लेवल की, एंट्री लेवल की जॉब करते हैं, तो भी आप 3,000, 32,000, 35,000 यूरोस कमा सकते हैं, दोस्तों, 25,000 यूरोस तो किसी भी हाल में आप कमा सकते हो, ठीक है, और अच्छे खासे प्रेसे बचा के घर बेज सकते हो, अगर घर नहीं और भी आपको benefits देखने के लिए मिलेंगे, और उन सभी benefits के बारे में आगे वीडियो में बताने वालो हो, अगर आप Luxembourg का वीजा पाना चाहते हैं, तो भाईया, Luxembourg में जो आपको 3 तरीके वीजा मिलते हैं, ठीक है, short stay visa, long stay visa, और एक होता है EU blue card, दोस्तो, short stay visa उन लोगों के लिए होता है, जो कि Luxembourg सिर्फ और सिर्फ 90 दिनों के लिए जाना चाहते हैं, फिर उससे कम समय के लिए जाना चाहते हैं, तो उसके लिए आपको short stay visa C मिलेगा, दोस्तो, अगर आप long stay visa लेना चाहते हैं, तो आपको 1 साल का visa मिलेगा, दोस्तो, आप पढ़ाई के लिए जाना चाहते हैं, काम करने के लिए जाना चाहते हैं अपना विजनस सेटप करने के लिए जाना चाहते हैं एक साल के लिए अगर आप आप जाना चाहते हैं तो आप को long steer veiza लेना होगा इसके बाद तीसरी काटेगरी आती है Transport EU blue card जिहां दोस्तो जो सिर्फ और सिर्फ highly qualified worker सी ले सकते हैं इसके लिए अलग eligibility criteria होता है दोस्तो और इसका duration भी बाकी वीजा से थोड़ा से जादा होता है तो आप EU blue car भी ले सकते हैं अगर आप highly skilled jobs के लिए eligible हैं या फिर अगर आप highly skilled job हासिल कर लेते हैं लगजंबर्ग में तो ठीक है आज किस वीडियो में आपको unskilled jobs के बारे में बता हूँगा semi skilled jobs के बारे में बताने वाला हूँ दोस्तो और आपको highly skilled jobs के लिए बड़िया websites बताने वाला हूँ दोस्तो साथी आपको recruitment websites बताने वाला हूँ अगर आप खुद से वीजा लेना चाहते हैं दोस्तो तो सबसे पहले job डूलनी पड़ेगी, job मिल गया, job मिलने के बाद आपको work permit मिलेगा दोस्तो जो कि आपका employer आपको देगा, उसके बाद दोस्तो आपको अपनी country में work visa लेना होगा, मात 15 दिनों के अंधर आपको work visa लेना होगा, लेकिन जैसा कि मैंने आपको बताया, पहले job आपको 10-12,000 रुपय का खर्चा करना पड़ेगा, दोस्तो अक्च्वल वीजा प्राइस मातर 412 रुपय है, लेकिन अगर service charges वगरा मिला ले तो 10-15,000 रुपय का खर्चा आता है, ठीक है, लेकिन अगर इसी वीजा लिए जो है, आप किसी एजनसी के पास जाओगे, तो फ्री में भी वीजा मिल सकता है, दोस्तो फ्री में अगर मतलब sponsorship अगर मिल गई आपको, तो वीजा, टिकेट, सब कुछ, employer की तरफ से, food, accommodation, सब कुछ, employer की तरफ से, दोस्तो, तो कोशिच करिए, कि जादा से जादा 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 आपको jobs मिल सके, अगर आप jobs घुन रहे है दोस्तो तो हर सक्टर में jobs available है। आप cleaning की jobs कर सकते हैं, housekeeping की jobs कर सकते हैं, kitchen related jobs कर सकते हैं, आप sales से related jobs कर सकते हैं, cashier वगएरा की jobs कर सकते हैं, सुपरिमार्केट में बहुत सारी jobs अवेलेबल हैं, आप अपने screen पे देख सकते हैं, यह टॉप supermarkets हैं, जिन इस 먹어books में आप job सकते और job के लिए apply कर सकते हो मैंने पहले भी वीडियो बनाई है वो वीडियो भी आप जा करके check out कर सकते हो दोस्तों साथ ही वे रहुसे इस construction related jobs आप अप्लाई कर सकते हो construction की companies चाहिए तो दोस्तों आप अपने screen पर देख सकते हैं यह कुछ construction related companies हैं दोस्तों जिन companies के अंडर आपको semi-skilled और highly skilled jobs देखने के लिए और तो और labor helper type की jobs यह आपको देखने के लिए जिन jobs के लिए आप 2,500-3,000 euros कमा सकते हो दोस्तों ठीक है इन companies की website पर जाना चाहते हो तो कुछ नहीं करना है जो मैंने आपको companies बताएं दोस्तों आप screenshot लीज दोस्तों अगर आपके पास वो नहीं है तो आप हमारे चैनल पर वीडियोस देख सकते हैं उन वीडियोस को देखिए सीखिए और jobs के लिए apply करना चालू कीजिए अगर आपको समझ नहीं आ रहा है या फिर आप नहीं बना पा रहे हैं तो आप हमें contact कर सकते हैं दोस्तों न सुपर मार्केट्स के बारे में आपको बताया दोस्तों अब अगर आप डिरेक्ट कंपणी की website पर नहीं जाना चाहते हैं आप किसी job portal के जरिये job apply करना चाहते हैं तो आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं यह कुछ job portals हैं दोस्तों जो की बहुत जादा top popular job portals हैं लगज सकते हैं दोस्तों recruitment websites जो है um wichtige site आप अपने जाब सकते हैं और को कोई जौब के लिया अगर आप आलिजिबल होंगे तो ये recruitment agencies है, ठीक है, तो इन agencies की website पे भी जाकर के आप अपने लिए job ढून सकते हैं और apply कर सकते हो, इतना सारा मतलब मैंने आपको information दे दिये, दोस्तों, इतनी सारी information आपको दे दिये, I hope कि आपको जो है, सारी की सारी जानकारी पसंदाई होगी, आप इन सभी जानकारी का इस्त किनिया जाना चाते हैं, तो यही process अपनाना है, Malta, Croatia, Poland, किसी भी country में जाना चाते हैं, तो यही same process आपको follow करना होगा दोस्तों, साथी tax की अगर बात करें दोस्तों, तो taxation भी जो है, Luxembourg में बहुत कम है, आप अगर 4,500 EUR के करीब कमाते हैं, महीने के, तो आपको कुछ 24-25% tax देना होता है, दोस्तों, बाकि अगर दूसरी country में जाएंगे, आपको तो बहुत जादा tax देना पड़ता है, आप खुद से अपना Luxembourg का tax calculate भी कर सकते हैं, आपको Google पे Luxembourg tax calculator सर्च करना है, दोस्तों, और आपके सामने बहुत सारी websites आ जाएंगे, किसी भी website open कीजे, वहा भी मैंने आपको बता दिया, ठीक है, salary अच्छी, family के साथ जा सकते हो, visa पा सकते हो, ठीक है, हर type की jobs available है, competition जादा इसलिए नहीं है, क्योंकि भाईया, बहुत जादा मतलब लोग जानते नहीं है, इसके बारे में और population भी बहुत कम है, यहां पर आपको jobs बहुत सारी देखन करोगे, तो जल्दी response आएगा, क्योंकि वहां के employer को ना भाया, चाहिए neat and clean, अच्छा professional CV, अगर वो नहीं बना के दे पा रहे हो, दोस्तों, तो उसमें आपको दिक्कत आएगी, आपको selection में दिक्कत आएगी, तो उसके लिए आप हमें contact कर सेखते हो, फिर से एक बार नहीं दोस्तों मिलते हैं, अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए, बाई बाई